In fact, मैं आपको बता दूँ कि मैं complaint के कारण ही आई हूँ, मेरे पास complaints थी बहुत सारी इकठी हो रही अलग-अलग जगा से, जिसमें महिलाओं के प्रती वो IC ने जो बोला था कि मैं आपके घर चला दूँगा और वो था audio clipping थी, उसके बाद में individual complaints थी, उन सब के लिए मैं inquiry करने के लिए यहां आई थी, especially jail में मैंने सुना था, कुछ महिलाओं बंध है, उसको देखने आई थी, और जो मैंने सुना था या जो complaints सुनी थी, उन से कहीं कहीं ज्यादा यहां पर देखा, मुझे लगा नहीं कि मैं इंडिया के ही किसी पार्ट में हूँ, मुझे लगा नहीं क कि पुलिस लोगों की help के लिए होती है, यहां पर आके बिल्कुल एक अलद ही नजारा सुनने में और देखने में आया, कि पुलिस एक agent की तरह काम कर रही है, and she is, the police is getting, police orders मिल रहे हैं, जैसे उनको कहीं से, चाहे कोई भी political party हो, ruling में से, कहीं से order आ रहे हैं उनको, और वो उन्हें के भिहस्ट पे काम कर रही है, यह बुरा लगता है देखके कि उन्होंने ओथ ली कल मैंने SB से भी पूच्छा था, कि जब आपने job join किया था, तो आपने क्या ओथ ली थी, तो उसने बोला मैंने ओथ ली थी कि help करने के लिए, तो मैंने का, क्या help कर रहे हो, इतनी ओरतें जो मेरे पास आ रही हैं, तो क्या आप यह help है आपकी, उसके पास कई चीजों के जवाब नहीं थे, वैसे ही DM पहले उसने आने से मना कर दिया, और जब मैंने tweet किया, और उस tweet को एक हल आपके social media में यहाँ पर इतनी सारी ओरतें, जिनके छोटे बच्चे थे, उनको जेल में रखा गया, छोटे बच्चे को भी उसको साथ जेल में रखा गया, मदर्स जो एजेड हैं, उनके बेटे की डेथ हो गई, अब कोई देखने वाला नहीं है उसके बच्चे को, ऐसे लोग मिले के लिए, वो बाहर घूमती रही, उन्होंने पैसे भी खर्चे लेकिन उनकी आखे ठीक नहीं हूँ, ऐसा बहुत सारा कुछ देखने में, आज कैलमपॉंग में आई हूँ, तो सुबह से मुझे कितनी कम्प्लेनेंट्स मिली हैं, ऐसी मदर्स, सिस्टर्स, और्टर्स, और् घर के जो मेंबर्स हैं, उनका पता नहीं कहा जंगलों में घूम रहे हैं, मेरे पास काउंटिंग नहीं है कि कितने लोग ऐसे हैं जो अभी तक जंगल में और घर नहीं आ पारे क्योंकि पुलिस उनको बकड के ले जाएगी, मैंने जेल में जाके देखा, एक एक आदमी के उपर 47 cases, 27 cases, इतने cases हैं, जो politically बंद हैं, कि वो मिखल जिन्दगी भर cases निपताता रहेगा, और ऐसे ऐसे एक महिला पे वो जो मैं बतारी हूँ, एक छोटी बच्चे के साथ जो जेल में रही, उसके उपर आम जैट के अंदर उसको बंद किया था, आगर आप उस लड़ी को देखे होगी, तो आप कभी सोच नी सकोगे कि वो आम रख सकती है अपने, उसको खुद का बतानी है कि उसने next खाना कहां से खाना है, तो वो आम कहां से रखेगी, बहुत atrocities हुई हैं पोलिस की, मैं ये सारी complaints लेके center government को तो दूँगी ही, मैं I'll give these complaints to the president of India also, because center government ही इस पे चाहूंगी और मैं appeal करूंगी, क्योंकि CM खुद एक महिला है, और अगर वो आकर इनी complaints से मिलें, तो शायद उनका भी दिल पिगल जाए, और वो सुनेंगी और जब उनकी कहानिया, तो मुझे नहीं लगता कि center को भी कुछ करने की जरुरत पड़ेगी, वो खुद करना चाह क्योंकि अगर वो कहती है, यह West Bengal का part है, तो West Bengal के part को इस तरह से काट के नहीं रख देना चाहिए, कुछ उनी के लोग है, उनकी बात आके सुनेंगी, तो अच्छा रहेगा, तो आप लोगों के थ्रू मैं यह भी message देना चाहूंगी, state government को, मैं इतना direct कहना नहीं चाहूंग चाहिए, और महिलाओं को यह कह रहा था कि मैं तुम्हें रेप कर दूँगा, और वो complain वापस भी ले ली गई उसी डर से, वो मेरे पास जब complain आई थी तो उनहीं की थी, महिलाओं की ही थी, जिन्नोंने complain वापस ले ली, तो अगर वो पुलिस अपने आप कर रही है, तो माम लोग सोच सकते हैं कि मुझे उस ताइम एंटर करने दिया जा सकता था, मुझे अभी भी मना कर दिया गया था कि आपको कुछ वहाँ पर help नहीं मिल सकती, क्योंकि वहाँ elections हो रहे हैं, तो सब election में duty में है, हमने पता लगाया, सेंटर से भी पता लगाया, तो वह election अभी नहीं हो रहे थे, वह extend हो गई उसकी date, और उसके बाद मुझे एक चिठी लिखनी पड़ी कि अगर मुझे यहाँ पर कुछ हो जाता है, तो state government responsible होगी, यह मैंने chief secretary और डीजी को भी लिखी थी, उसके बाद में मुझे security प्रवाइट की गई, नहीं तो उससे पहले मुझे यह कह दिया गया था, कि कुछ security नहीं, मेरे पास अभी भी एक कोई special officer नहीं है, यहाँ पर, कल DM ने आने से मना कर दिया, आज SP आने से भी, यहाँ का भी आने से मना कर रहा था, कल SP वहाँ पर चुटी था, IG चुटी पर था, पूरा administration ऐसा लगता है, चुटी पर चला गया मेरे आने से पहले, political motivated, अगर आपके उनके वो देखोगे, तो उनको बिचारी महिलाओं को ये भी नहीं पता कि NCW आ रहा है या Human Rights Commission आ रहा है, उन्होंने लिखा है Human Rights Commission, National Commission of Human Rights, तो उनको तो ये भी नहीं पता आ कौन रहा है, उनको किसी ने पकड़ा के बना के पकड़ा दिया कि आप पकड़ के खड़े हो जाओ, तो वो खड़ी है, मेरे को उनसे कोई भी वो नहीं है, वो महिलाओं भी खुद भी problem में थी, उनके उपर भी cases थे, उनको भी जोर जबर्दस्ती की गई और उनकी party change करी गई, कुछ दिन पहले, मेरे पास दारजिलिंग में एक लेडी आई, जो ये कहने कि आप क्यों आया और 105 दिन पहले नहीं, लेकिन वो खुद रोने वाली थी, और वो मुझे कहती, अगर मैं आप से अलग से बात कर सकूँ, तो मैं कुछ बताओ, वो अलग से बात नहीं कर पाई, और वो ही लेडी बहार खड़े हो के वोर्डिंग में, मैंने तो देखा नहीं, ना यहां देखा, ना वहां देखा, वो कौन से कोने में खड़ा किया वा था, उनको मुझे नहीं पता, आज भी मैंने नहीं देखा, और उनको जो बना के खड़ा कर लिया, वेर के करूंगी कि स्टेट से ही बात करूं और हो जाये क्योंकि first responsibility state की होती है किसी भी राज्य में अगर ऐसा कुछ हो तो उनी की responsibility है नहीं तो फिर मैं home minister and president of India को भी ये सारी शिकारते जाके दूंगी जहां तक मैंने छोटी छोटी चीजें थी वहां पर ही मैं देख सकती थी, किसी को मेडिकल की जरूरती तो CMO को बुला के, मैंने उसी टाइम बोला कि यह यह लोग आएंगे आपके पास, और आज वो गए भी और उनको देख लिया गया, और किसी को जॉब की जरूरती तो मैंने उसके जॉब की कोशिश करी, जिसको छो अगानी कि यहां पर डेमोक्रेसी है, मतलब ऐसी अट्रॉसिटी मैंने नी सुनी थी, इंडिबेंडन इंडिया में, एमर्जेंसी भी देखी हम बच्चे थे, हमने कहानिया सुनी एमर्जेंसी की बट इतना बुरा हाल, एमर्जेंसी में भी नहीं था शायद मैóle बचस्तों किसा ब्लाविक काई स्टेट का strips करता है, महिला-पाईयूक कि स्टेट कहीए था पहले पेले है, पता नहीं है नहीं आई है आप लोग उजादा बेहतर जानते हैं, लेकिन उनकों ही पहले आना चाहिए, क्योंकि किसी पलेटिकल पार्टी की नहीं होती है, ज को सुना, सब तरहां के लोग आए, कुछ यह कहने भी आए कि आप क्यूं आए और कुछ यह कहने आए कि आप आए तो अच्छा लगा, कोई तो आया हमारी सुनने, तो सब को सुना मैंने, और मैंने रियाक्ट नहीं किया, जिसने जो कहा वो अपने मन की कम से कम भडास निकाली मैं जो जो कम्पलेंट लेके जारी हूँ, जिसके अगर वो पुलिस की है तो हो मैं मैं दूंगी, जो टेक इट फवरवर्ट क्योंकि हमारी अडवाइजरी बॉड़ी है, हमारे पास यह चीज नहीं है कि मैं कुछ कर सकूंँ चेंजिस, मैं लॉज बना सकूं, मैं लॉज ब कमिशन आती है, किसी भी पुलिटिकल पार्टी की हूँ, सब आती है, और जब से मैंने जॉइन किया है, एक मुठी की तरह हम काम कर रहे हैं, सारी स्टेट कमिशन, आप किसी भी स्टेट कमिशन चेयर परसन अदर देन वेस्ट बेंगॉल, आप पूछिए, आपको लगेगा कि मैं एक किसी पुलिटिकल पार्टी की हूँ, या वो किसी दूसरे पुलिटिकल पार्टी की है, हम सब एक तरह है, लेकिन वेस्ट बेंगॉल कमिशन कभी किसी मीटिंग में नहीं आया, कभी हमारी चिठी का जवाब नहीं दिया, कभी कोई हम फॉर्वर्ड करते हैं, तो जवाब नहीं आता उनका, तो मुझे पता नहीं यहां पर कमिशन है या नहीं है, मुझे लग रहा है कि जब सेंटर के ओफिशेल्स ही वेलकम नहीं है, तो ये क्या, मतलब, ये कौन सा हमारा पार्ट ऑफ कंट्री ही है ना, जब वो हमें ही नहीं आने दिया जा रहा, तो आ हर चीज पर पाबंदी थी और अभी भी पाबंदी है, अगर आप मुझे ज़्यादा कोश्चन करोगे तो शायद आपको कोश्चनिंग के लिए बुला लिया जाएगा